जरीडी शराब से अभी तक 25 लोगों के मौत की पुष्टी हुई है, सिवान जिला में 20 और सारण जिला में 5 अभी तक इस प्रकरन में 12 लोगों की ग्रफतारी हुई है, सिवान में 9 और सारण में 3 अब तक के अनुसंधान और च्छान बीन से शराब माफिया का नाम सामने आया है, जिसकी सनलिपता इस पूरे कांड में है, पुलीस द्वारा घटना की सूचना मिलते ही, जिले के एसपी, डीम, सारण रेंज के डी आईजी सभी प्रभावी छेत्रों में गए और अवश्यक क कारवाई की गई, अनुसंधान के बिंदू पर एसाइटी का गठन किया गया है, जो अनुसंधान का नुश्रवन कर रही है, इस कांड में शामिल अन्य तत्वों के विरुद कारवाई करने के लिए लग से टीम का गठन किया गया है, जो भी इस कांड में सनलिप्त हैं, चा सब पे सक्त कारवाई की जाएगी इसके अतरिक पटना से बदनिशेद विभाग से सशिव और बदनिशेद शाखा से पुलिस अधिक्षक को भी प्रभावित छेत्र में भेजा गिया है कोई जाकर समस्या का अध्यन करें कांडो की प्रफाइलिंग करें और एक विस्तृत कार योजना त्यार की जा रही है जिससे प्रभावित छेत्रों में कारगर कारवाई की जा सके कुल जो लोग जो अफेक्टेट थे उसमें से 31 लोग जो थे वो अफेक्टेट थे जो कल घटना के बाद जो हम लोगों का टीम जो है आंगन वरी सिर्का फिर आसा कर करता फिर जो हमारे जो पुलिस के जो परसनल है उन लोगों के दौर जो है वो घर घर जाके संग्षा किय हाँ से लेके आया थे तो कि लोगों का एक इस लोगों का आपने घर वह हमारे जुपिटल यहां से पिछले लोगों के मशरख या फिलाज श्में पांच की मूर्तिव हुई है जो पांच मुट्व कि तो पांच पांच मुर्ट्य गया नपों हुआ नाम दे दे रहे हैं उसमें सबसे पहले इसलाम अंसारी हमकि अंसारी ना हिए समृ की प्रधीप साह कि मिर्त उफिए शिंग है उंकी मिर्त उइन हिए और लोगों को सदर हश्पातार वह अब द्ृतत भाकि ऑलाट को dedicated सबूद रहे हैं और कुछ लोगों का इलाज वो सदरस पताल में चल रहा है अभी हम लोगों का जो मूल उद्धिश ही है जो भी लोग बिमार है वो सभी लुग जो है और जो जिनका कम बिमार थे लोगों के इलाज कराएक उनको घर भी भेज दिया गया है उस रिपोर्ट में या आया है कि उसमें लगभग 80% जो है निदा अलकॉल है और एक और सबस्टांस है जो हानिका रहा है तो इसमें सराव के साथ जो है की बात नहीं है इसमें से मुपरूप से है कि जरीला पदार्त जो है यह किया गया है और जो हम लोग जांच कर रहे हैं और इसके बाद जो भी आएगा ता अप लोग अपडेट करते रहे हैं कि जो पुलिस के समद्ध में जो करवें की जा रही है उसके समद्ध में आपको अगोच रहे हैं देखिए मश्रक में जो सीवान के बॉर्डर लाके हैं वहाँ पर जो इप्राहिमिपूर है वहाँ पर ऐसी घटना सामने आई है जिसमें पांच लोग की अब तक जो है यह संद्ध हस्पद पे पदात पीने की वेज़े से मृत्यू की बात आ रहे है इसको ले करके वहाँ पर जो महाल चौकीदार है उसको सस्पेंड कर दिया गया है वहाँ के जो फीट पुलिस पदा दिकारी है उसको सस्पेंड करके लाइन आजिर किया गया है साथ ही जो थाना ध्यक्ष है और वहाँ के एल्टीय प्रभारी है उन दोनों को पश्टिकरन पूछा गया है तंतोज जनक नहीं पाये जाने पर उन पर भी कारवा की गई है इसके अलावा 13,000 लीटर से उपर पाश जो की घोल होता है उसको विनष्ट किया गया है और इसमें 37 लों की गिरफतारी की गई है तो हमारे ये महासमकाली नभ्यान लगातार जारी है उनके छेत्रों में जहां पर इस तरह की घटनाए हो रही थी उसके जो है लग अग्यात अभ्यूक्त है जिसमें से तीन नामजद अभ्यूक्तों को गिरफतार किया गया है जो उसे एरिया में सहराब की सफलाई करते थे जिसकी पुष्टी जो है मिरतक और उनके परिजनों ने करी है उसकी गिरफतारी हमने करी है इसमें हमारी टीम लगातार छपा मारी कर रही है उसमें जो मुख्य सरगना बताए गए हैं उन्हों को यह बहुत जल्दी हम लोग पकड़ें